हेलो गाईज कैसे हैं आप सब उमीद करता हूँ बहुत ही बढ़िया होंगे तो चलिए एक और नया फ्रेस वीडियो के साथ स्टार्ट करते हैं दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं टिक टॉक के बारे में कहीं जगत पर ऐसी अखवाय आपको सुनने के लिए मिल रहा है या फ स्टार्ट करते हैं समय की बरवादी को ना करते हुए तो यहाँ पर क्या कुछ ऐसी चीज़े हो रही है जिसके बज़े से यह बैन होने की कगारफे खरा है या फिर सुप्रेम कोट या फिर इंडिया गॉर्णमेंट चाहता है इस सर्विस को ब्लैक लिस्टेट कर देना अगर बैन के बारे में आपको बिस्तारित जान करी चाहि तो देखिए TikTok या फिर Musical.ly जो है इसमें बहुत सारी ऐसी वीडियो अप्लोड होता है जो मतलब एक इंसान ने क्या उसको देखते हुए दूसरा एक इंसान करता है और वो भी जो की है popular हो जाता है यहाँ पर जो expressions होते हैं चेहरे का उसको extreme level तक पहुँचा दिया जाता है अ यहाँ पर मुग को मतलब extreme level तक जो कि फाड़ा जाता है यहाँ पर बहुत ही dirty level पर जो कि रोया जाता है और यह सभी चीज़े जो बच्चे होते हैं उनके लिए सही नहीं होता है मतलब आप literally एक बात सोचो चत पैसे मिलते हैं इस चीज से थोड़ी बहुत revenue generate होता है जिससे अब थोड़ा बहुत चीज़े ही कर सकते हो छोटा मुटा recharge वगरा कर सकते हो लेकिन इसी चीज को भी लोग मतलब कैसे platform पे लेके जा रहे हैं मतलब इस चीज को क्या सोच रहे हैं अब यहाँ पे जो इंडियन government है उन्होंने इस चीज को बहुत अच्छी तरीके से observe किया औ उसके बज़स से जो chin lock है वो हो सकता है मतलब यहाँ पे जो bones है वो एक दूसरे के against lock भी हो सकते हैं जो कभी ठीक भी नहीं हो सकता है और उसके लिए बहुत महिंगे operations वगरा करवाना पड़ता है यहाँ पे लोग मतलब दिवारों पे कूद रहे हैं उची उची जगों से दिखा रहे हैं तो यह सब चीजे जो कि है बिल्कुल सही नहीं है और यह सब चीजों से छोटे जो बच्चे हैं वो काफी कुछ गलत सीख लेते हैं अब वो इस चीज को और भी एक लेवल प्लस पे जाके करना चाता है और वहाँ पे इस चीज को और भी खतरनाक बना देता लोगों को एंटरटेंट करने के लिए या फिर व्यूस गेंड दनने के लिए या फिर थोरा बहुत जो कि ये coins उसी application में पाने के लिए तो यहाँ पर बात हो रही है इनी सब चीजों को main मुद्दा बना के वही इस चीज को block करने के बारे में या फिर इस service को ban करने के बारे में अब इसके खिलाब जो कि है एक कारवाई already TikTok या फिर musical.ly ने किया है उन्होंने एक मतलब benchmark बनाया है कि वही 13 साल के नीचे जो बच्चे हैं या फिर 13 साल उमर के जो बच्चे हैं वो TikTok पे नहीं आ सकते हैं अपना content नहीं बना सकते हैं लेकिन ये चीज़े बेकार की हैं कि 13 साल का वच्चा 20 साल का फेक प्रोफाइल उनलाइन पर बना सकता है यहां पर कोई तो यह सभी चीज़े जो की है कोई मायने नहीं रखता है तो आप बोलोगे क्या बैन कर देना solution है जिक बिलकुल बैन कर देना कोई solution नहीं है क्योंकि इसी तरीके की बहुत सारी application जो कि यह already exist करता है मतलब TikTok या फिर musical ही नहीं रहेगा तो वो आ गया जाएगा और सेम चीज़ इसके साथ भी होता रहेगा तो यहाँ पर क्या कर सकते हैं यहाँ बहुत सारे लोगों की दिमाग में ऐसा सकते हैं कि हाँ आधाराइडिक प्रूफ डाल दो यहाँ फिर गोर्डर प्रूफ डाल दो कुछ भी डाल दो लेकिन एक authentication प्रूफ डाल दो यहाँ पर क्या आएगा यह तो बाद में देखेंगे और वो जो भी करेगा हमारे सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए करेगा तो मैं उमीद करता हूँ जो भी फैसला आएगा उसको आप सब तहे दिल से सिकार लेंगे और अगई अभी भी अगर आप किसी भी application में जाके इस तरीके की काम कर रहे हैं तो प्लीज मत कीजिए यहाँ पर आप टैलेंट अबना दिखा सकते हैं लेकिन कुछ अच्छे चीज़े दिखाईए एक्स्ट्रीम लेबल पर जो आप expressions देते हैं वो दूसरे और भी लोग ट्राइ करते हैं जिसके बज़े से उनको कुछ जो कि आपका ही है तो प्लीज सब्सक्रेब कर देना वीडियो को शियर करो जितने ज्यादा हो सकते हैं जो कि लोगों को इस information की ज़रूरत सकते हैं तो एक और नया फ्रेस वीडियो के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई